नौश्का एम कंप्यूटर्स चा टैली प्राइब या माराटकी वाश्यतिल चैनल मदे आपले स्वागत है अजुनी सब्सक्राइब केलो ना सिंतर सब्सक्राइब करा लाइक करा आणि हो कमेंट करा लाही विशुरू नका आधा पन टैली मद इंपसर वात महत वाता विशे जी एस्टी गोट्स एंड सर्विस टैक्स हा गेतव है एंटर्डेक्शन टू गोट्स एंड सर्विस टैक्स ब्सक्राइब करें ज़ूले 2017 ला एपलीकेबल केला तोमां क्या दूश्य शुरूवार दाली जी एस्टी एन्या पुरवी बारता मदे वह को प्रकार चेस होते आजी आहे पुर्वी होते, तच्च मोदे प्रमुखे दारेक्ट टैक्स आने इंडारेक्ट टैक्स, दारेक्ट टैक्स मोदे इंकम टैक्स, सर्वात महत वात टैक्स आहे, इंडारेक्ट टैक्सेस मोदे मात्र, सेंट्रल गवर्मेंट आने स्टेट गवर्मेंट चे विग ऐसे आतो मोबाइल इंडस्ट्री आहे जी कोल महींनिंग आहे कि वे गुवर्गलय टक्सेल आहे थाए एप्लीकेबल आहे जाहा पदल की झांवर्गो की केंदरे सरकार द्वार्य करें आप भीकेबल आहे महाराष्ट स्राशन कि वहां राज्य सरकार, Valuated Tax, CST, Entry Tax, Optry और Local Body Tax, Entertainment Tax Entertainment Tax हा आपन जेके चित्रपट बेगेरे पाहयला गातु तर त्याच दर आपन रिसिट पाहिली असेल, क्यों त्याची पाउथी पाहिली असेल लग्जरी टैक्स, Stamp Duty और रिसिट्रेशन फी जागा खरेदी विक्री आपन जेके लेला करतो हो त्याँ कर्ज वेगेरे कारतो हो त्याँ वेला Stamp Duty बढ़ावी लगते त्याची रिसिट्रेशन फी बढ़ावी लगते आता GST मदे या सर्व टैक्सेस काय काय जालो कुठे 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 एक्कत्री करन जालो त्यापन बढ़ावी GST प्रवास कसा जाला है तो आपन पाउगे चौदा जुन दो नदर सोला रोजी GST तो मॉडेल लो एक काईदाच ड्राफ्ट जाला मनतार कच्चाक मसुदाच आहे तो पबलिक डॉमेन मादे सर्वजनिक केला गेला माझे सरवांच्या पाढ़ी साथी चौदा जुन दो नदर सोला रोजी तो ठेवला गेला 24 जुन दो नदर सोला रोजी तो पबलिक ड़ाला लेंतर 8 सेप्टेबर दो नदर सोला रोजी राश्टीरपफिंची त Bowl त्याच वर्ती मान्यता आपले आला मिलाली मान्यता मिलाले अंतर त्याच वर्ती काम आणकिन सुरू दाला 16 सेप्टेबर 2016 त्याच काइदेशिर रितिया काइदा मोनुन अट 2016 चो नोटिफिकेशन आला सवीस नॉएंबर 2016 पुन्ना त्या ड्राफ्ट मदे बदल करने आले आणि तो जी एस्ट लॉव मानुन पब्लिक डोमेन मदे सरवांचा साथी उपलूब दाला आधा यहा लॉव माने जी काई काइदेशिर रूपांतर काइदा मोते करने आ साथी महनुन एक कुंति स्मार्च दो नदर 17 रोजी cgst बिल मंजे केंद्रिय गूद्स एंड सर्विस टैक्स आई जी एस्ट इंटीग्रेटेड गूद्स एंड सर्विस टैक्स बिल यूटी जी एस्टी हाँ बर्याद देड़ाना माहिती नशनारा कर करने आपन जनरली स्टेट्स मदेर आतो उनियन टेरिटरीज आपले बार्ताच जो भाग आहे केंद्र शाशित प्रदेश तला यूनियन टेरिटरीज बन अतर यूनियन टेरिटरीज गूद्स एंड यूएज रूल्स एवलेबल गाले, सहा एप्रिल रोजी ये चार रूल्स लोकषभा मधे संबत करने आताले, ते राज्यसभे नहीं मनने केले, कोंता ही काईधा अस्तित्वा देने साथी लोकषभा नहीं राज्यसभा दोनीमधे तो मनने वावाला लाग तो पारित वाव गया चाओता तो पास कराई चाओता ही काईदिशिर प्रक्रिया है ते तलो 16 एप्रिल ला तेलंगा ना नी पास केला आणि तद नंत प्रत्यक राज्या नी तो मंजूर गुर्ण गेत लिला है 2018 में 2017 रुजी GST काउंसिल ची मिटिंग दाली अपले सर्वन चे माइती सथी संतु की GST काउंसिल काया है GOODS and Service Tax Council है कि यह कमेटी मद भारता चे अर्थमंत्री आनी प्रत्यक राज्या चे अर्थमंत्री आर्थ सेकरेटरी वेह गरें था कमेटी चे मेंबर्स है जो GST कायदा दला त्या GST कायदा ला अनुसरुन GST चे दर ताचे slab ताचे returns कोणतेया पद्धती नी ते बहराईचे ताचे refund कोणतेया पद्धती नी मिलना ताचे आकारनी कशिवना और ताचे अवर ती दंड काय लावला दाना या सर्व कोष्टिंच नियमन करना साथी ते दर त्या मिटिंग चे मानने देन अंतर ते अप्लिकीबल होता सता तर आठा में दो नादर 17 रोजी GST कांसेल ची मिटिंग दाली और तैनी पहलां दा GST चे दर हे शेडियूल के लिए आनी फाइनल GST रूल विट रिटन फॉर्मेट्स माजे ताचे कोणतेया पद्धत रिटन conversion के आश्ट्टलेल भारत राष्ट्र माथे सर्वाच मुठ्या कम्योनिटी साथी एक टेक्स स्ट्रक्टर ऊबाराईल घूट्स एंड स्र्विस tax one market एक राष्ट एक कर एक बजार या संकल पेंडिल tie है, आलो, GST मों business reforms तर होना रहा है, पन tax reform से मुठ्धा प्रामाणवर होना रहा है, जाले ले आये, हाँ GST incremental tax नहीं है, मज़े पहले निदाहारूपए टैक्स लावला, दूसरी निदाहारूपए लावला, तृसरे निदाहारूपए लावला, आसा कोरून तीगान चेही tax, उ Likable होत नाई है हाँ सेट अफ देना रा टेक्स आहे मजे पुर्वी ला आउलेला टेक्स मन्न वजावट कोरून देना रा टेक्स आहे आणी highly compliance driven law यह चाहिए तो compliance driven law है आणि यह चे मदे IT infrastructure चा मुठ्या प्रमाणा और वापर करने आ लेला है simple है cash cutting effect remove करना रहे tax over tax tax over tax यह system मदे लागत नहीं आणि technology चा वापर केला हसले मोड़ा जैनी tax cut केलेला है त्यानी तो भरला कि नहीं त्या customer ला immediate करत common threshold limit मजे एक दे राज्याला वाटते मनून त्यानी ती limit कमी ठेवावी और दुसरे राज्याला जास थेवावी आस हूँ नहीं मनून प्रतिक राज्या मदे समान कर रचना यावी मनून common threshold limit दिलीला है tax credit मदे supply chain मदे continuity ठेवलीले cash cutting effect remove के लेला है आणी pan based registration या registration मदे कुठी duplication हूँ नहीं मनून आणी तच्छा मदी security रावी मनून pan card based registration system आए GST number वर्ति आपन डिसकस करता ना तो number कासा generate होतो तैयार होतो यह आपन पाणर होतो त्यावलेला pan card चा आपलेला लक्षा थी है valuation based tax आए branch transfer credit eligibility आए तच्छा मदे अपन जो काई माल खरीदी के ला है खरीदी करता ना अपन जो काई tax भर लेला है तो विक्री करता ना आपलेल तोड़ा कमी भरावा लगना रहे आता इतो फार्म सब्मिशन जा ताप जो यह तो वाच लिला है मदे C firm भरा, F firm भरा, H firm भरा, SCZ असल तर वेगला फार्म भरा, exercise duty करा, तानंतर service tax भरा, production tax, VAT वेगला भरा यह सर्व रिटन्स एकाज वड़ी, एकाज पोर्टल मदे इतर इन्कॉर्परेट के लिला है अता यह रिजिस्टेशन कुना ला करा वो लगता, यह सर्व ठीक है, मला अता जीस्टी लागू होना रहेका, माज बिजनस काई आहे, ताच थ्रेशोर लिमिट, रेगुलर डिल जो आहे, ताचे मादे स्पेशल काटेगरी ची राज्या है, ताचे कणी 10 लाकाचे टरन ओर जर आसेल, तर त्याना रिजिस्टेशन बंधन कारक के लिला आहे, तामादे अरुना चल प्रदेश, आसाम, मनिपूर, मेगाले, मिजोरा, नागालेंड, शिक्किम, त्रिपूर हिमाचल प्रदेश आणी उत्तराखंड, ही जी राज्या या ठीकाने, दहा लाकाचे अवर बिजनस जर आसे इल्थर तैनी, रेगुलर डिलर मोणों रिजिस्टेशन गेंड़ बंधन कारक है, ही राज्या सोरुन उरुवरित, जालोले जी एस्टी काईदा अप्लिकिबल या लालो तो तावलर लोल वीस लाक उथर, आणि आज ते चाहिस लाका उर्ती अनलेला है, जै जाजा व्यापारेम चो टर्नोवर चाहिस लाका पेक्षा कमी आए, ताना रेजिस्टेशन करन्या ची गरद नहीं, पंड ते रेजिस्टेशन करू शकतात, मैं तरनों लक्ष चाली रजिस्ट्रेशन करनेया ची ग्रज नए, 20 muz. पर गेने साथ इमानों या दोन गोश्टी दी लेले आहे तैसर वे कंपोजिशन स्कीम मला काई ते 20 लाग जो और माधा बिजनस है पन मला तो इन्पूट जी आउट्पूट जी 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 रिटरंस दर महाईने ला भरा आणि तैसर गोश्टी मेंटेन करना शक्क नहीं तर तुम्हीं डारेक्ट तुमचा सेल वर्ती तो टैक्स भरू शकता तैसर टर्ण ओर शुरुवातीला 15 लाग रुपे उता ये 15 लाखा परेंत कंपोजिशन डिलर मनों तुम्हाला नोंदनी करता ये सद्ध्याते लिमिट 1.5 करोड दीड कोटी परेंची ही लिमिट के लिलिया है जाचे टर्ण ओर दीड कोटी चे आता है ते कंपोजिशन स्कीम मदे भाग गयो शकते या स्कीम चे कई फाइदे तो टैक्स आये तो टैक्स लेला सेट आप मनों मिलत ने तो वजा कुरून गेता येतने संपूर्ण दालेला सेल वर्ती तेला टैक्स भरावा लगतो यहांचे मदे supply of services, service supply करना रेनना हाँ applicable नहीं है, food आनी consumption शोडून, e-commerce operator अस्तिल तर त्याना composition scheme नहीं है और पर राज्यात विक्री आनी खरे दी असिल तर त्याना applicable नहीं है, cannot claim input tax credit, input tax credit claim करूशेकर नहीं, एप्लिकेबल फॉर ओल ट्रांजेक्शन अंदर पैन अंदर जाहे तैचरेट टक्स का आये मैनुफेक्ट्रेर असल तर दों टक्के व्यापरी असल तर एक टक्का सप्लियर ओफूड द्रिंग्स एड हुमन कंजम्शन असल तर पाच टक्का अश्या पद्धति चर टेक्स स्ट्रक्चर एप्लिकेबल आहे आता सुरुवतिला काय कराल लगें टेक्स साथी एंड्रोल्मेंट अपलेला कराल लगें एंड्रोइट मेंट के लिए अंतर प्रोव इस महाराष्ट्र साथी आसेल और किन बाकी चे कोड त्याची लिस्ट आपन आपलेया डिस्रिप्शन लिंक मदे देना रहते है पुर्चे ए ए ए ए एस वन टू त्री फोर ए हाँ जो है हाँ त्या कस्ट्रमर चा क्यों त्या पार्टी चा पैन नंबर आहे त्या पैन कोड आहेत त्या अलफा नुमरिक कोड आहेत अलफा बिट्स पढ़ेता त्या अलफा नंबर्स पढ़ेत अ असया पते हां नंबर जो आनो जुम्द होतास्तों तब साधनाता जीस्टी ता अपलेल लक्षत अलसेल आतार रेजिस्टिशन कुणा लो कुणा लो कुणा लो कालरना कमपॉल्शन आहे taxable person carrying interest rate पर राज्यात supply करना रहना compulsory registration करावा लागेल non-residential Indian non-resident taxable जे भारतिय नाही है त्याना compulsory भारतत बिजनस करतात पर भारतिय नाही है त्याना करावा लागेल business liable to pay tax under reverse charge reverse charge मरोन इथे concept GST मद applicable केले लिया है ती concept अपनों आले वर्थी पाऊ तर त्याना ही registration करावा लागेल taxable persons चे वतीने माल supply करना रहना करावा लागेल input service distributor आलेल tax input जर आपलेला पुढे दयाई चे असेल carry on कराई तर रेजिस्टेशन करावा लागेल जहां companies ना TDS cut करावा लागतो त्याना सुदा रेजिस्टेशन करावा लागेल e-commerce चे ऑपरेटर्स जहां त्याना रेजिस्टेशन करावा लागेल तर यहां सरवान ना GST रेजिस्टेशन अन्लाइन data entry काम करना रे ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइड करना रे जी कम्पनी जहां त्याना सुद्धा GST रेजिस्टेशन करावा लागनार आहें पहला बागा मदे आद अपन इथेस्थाम हूँ आणि पुर्शो बागा मदे आपन टैली मदे वीगुळाग जहां कंसेट्ट वापरले गेले यहां GST मदे त्या पाणारों आच्छा वीडियो उन्ना तुम एकदा पाहा आपले लेहां सर्वा कंसेट्ट क्लियर होतीर ला अभा मदे आपले लेहा पाहा गुत मैँ एकद़ बागा मदे एकदो है रस्माँ वीडियो मेघ ला कंसेट्था लेवा